दोस्तो MS Excel के इस चेप्टर में आप सब का स्वागत है जहां पर आज हम सीखेंगे बिल एंट्री प्रफॉर्म करना अब आप सबको पता होगा कि अगर आप किसी सेल प्रोफाइल वाली जगह पर वर्क कर रहे हो कोई स्टोर है या फिर कोई जगह है जहां पर वर्क कर रहे हो करें तो बिना किसी दिर की शुरू करते हैं इस वीडियो को तो यहां पर हम सब-सब पर फॉर्मेट कि रेत कर लेते हैं सबसे पहली चीज जो इसमें पर पूट ने stakeholders number या फिर घ्ल नंबर तो यहीज़ हमने यहां पर जगह दी इसके बाद हम यहां पर देंगे जो भी हमारा product है तो हमने यह डाल दिया product description यह हमने लिखा फिर इसका भी जो size हो हम बड़ा कर देंगे यहां पर फिर यहां पर आते हैं तो उसका क्या rate है किदनी quantity customer ने ली है और उसका क्या amount है तो यह चीज हम यहां पर डालेंगे और इसके बाद उसके किदना हम JST लगा रह करती है इसके बाद हम इस area को select करेंगे जहां पर हम heading देंगे company का नाम तो हमने इसको select किया और हमने इसे कर दिया merge करने के बाद इसके अंदर हमें company का नाम देना है तो suppose जो हमारी company है वो है garment कपड़ों की दुकान है तो हमने अब डाल दिया mohan garments private limited तो यह हमने लिखा फिर हम sector 45 noida up 201301 इसके बाद enter करते हैं और इस area को select करते हैं और जो भी चीज हम इसमें कर रहे हैं जैसे कि हम क्या कर रहे है bill entry तो वह हम यहां पर इसकी heading है वह हम यहां पर दे देते हैं तो यह चीज हमने की अब यह करने के बाद इसको हम select करेंगे पूरे को इस तरह से और select करने क के बाद यहां पर कर देंगे all borders तो यह बादर वाले option में आप जाईए यहां पर option मिलता है all borders का इस बाप click करोगा और यह format आपका ready हो जाएगा इसके बाद इसे हम select करते हैं और थोड़ा edit कर लेते हैं तो इसे में थोड़ा सा बढ़ा कर लेता हूं यहां पर bold कर देते हैं और इसका जो color है वो हमने green कर दिया background का और इसके बाद इने भी select कर लेते हैं और select करने के बाद जो भी color हम यहां पर देना चाहते हैं जैसे कि हमने आप देदी यह वाला color और नीचे वाले में हम दुवारा से green color दे देते हैं तो यह हमने दिया बढ़ा कर लेते हैं इसे और अब इसमें जो में data fit-on करना है वो हम करते हैं तो सबसे पहले चीज़ यहां पर में क्या करना है invoice number तो जो भी आ बिल देते हो customer को उस पर invoice होता है यानि उस bill का इक number होता है तो वह होगी हमार invoice number तो हम यहां पर invoice number दे देते हैं इसके बाद उस customer ने क्या लिया है तो उसने ल जो उसका rate assert का वो multiply हो जाएगा quantity के साथ तो हमने equal किया और पहले हमने rate को select किया multiply कर दिया quantity के साथ और press किया enter तो यह आगे इसका amount इसके बाद GST कितना लगा रहे है जो basically अगर हम garment की बात करें तो वहां पर 2 main GST होती है एक होता है 12% का और एक होता है 5% का तो वह depend करता ही कि आपका fabric कैसा है किस नीश में आप work कर रहे हो तो वह matter करता है तो यहाँ पर हम suppose ले लेते हैं कि 12% GST ले रहे हैं तो हमने यह डाल दिया 12% एंटर करते हैं equal किया अब equal करने के बाद यह जो amount है इसका 12% हम कर देंगे तो multiply 12 divided by 100 आप जितना भी percent लगाते हो वह 12 की जगह आ जाएगा तो यह जो cell multiply 12 by 100 तो यह आगे हमारा GST और अब हम निका देंगे total amount तो total amount क्या होगा उसका amount plus में जो उसको text देना है तो वह हमने select के और press कर दिया enter तो इस तरीके से हमार जो total amount वह यहां पर आ जाएगा तो आप इस तरह से देख पा रहे हो अब यहां पर हम एक चीज और करनी है कि यह जिन चीजों पर हमने यह equation apply करी है आपने देखा था मैंने cell को select करा फिर multiply इससे करा इसे हमें drag कर देना पूर्य जो हमारा range है वहां तक तो मैंने यहां तक इसे drag कर दिया और इसे भी जो है वह हम इसी तरह से drag कर देंगे और same यही चीज हम इस वाले cell के साथ भी करने वाले है तो हमने इससे select किया अब यहां भी 00 आ रहा है जैसे मैं इसमें कोई भी data fit on करूंगा just suppose that मैं आपर data feed करता हूं next invoice का जो नॉर्मली amount आ गया है यहां पर इसका जो भी GST लग रहा है वो आ गया और जो total amount वो आ गया है तो इसी तरह से जो पूरा data है आपको जो bill entry में करना है जितने भी आप sale करते जाओगे उन सब के entry आपको one by one करना है तो नॉर्मली देख पा रहे हो आप यहां पर मैंने कर लेंगे यहां पर तो हम इसे select करते हैं और यहां पर कर देते हैं merge और यहां पर हमने लिखा total total sales कितनी हुए हमारे तो हमने यह किया यहां पर आना है और आपको एक shortcut की प्रेस करनी है जो कि है alt equal जैसे आप alt की को hold करके equal प्रेस करोगे by default आप देखोगे कि यहां पर सम का formula आ जाएगा और उपर की जो range है वो automatically select हो जाएगे प्रेस करना enter और जो total sales हुई है वो यहां पर आ जाएगे इसके बाद इससे select करके आप bold कर दो और यहां पर border apply कर दो इस तरह से जो आपका proper bill format है वो आप create कर सकते हो बहुत ही easy है बट इसकी need पढ़ती है अगर आप कहीं प करके अपना feedback जरूर दे thank you